नमस्ते बच्चो आज के सेशन में हम कविता यान कोयल मिस्स लज़न वर्थी कोयल इस कविता के बारे में हम जानकारी पार करें बच्चो यह पता है आपको कोयल नाइंटिंगल पूते हैं जो इसकी जो आवाज है बहुत ही मीठी होती है और यह कूकू करके कुकारती है ना तो यह है कोयल अब इसकी बारे में एक पूयम है यह मैं अच्छे पढ़ती हूँ इसे आप ध्यान से देख लेजिए कोयल की फूक न्यारी वह तो सब को प्यारी कभी कभी वह आती है कूक से सब को भाती है रंग से वह तो काली है वानी उसकी निराली है वह तो फल ही खाती है उड़कर फृर हो जाती है फिर से एक बरपटिन देख लीजिए बच्छो कोयल की कुक न्यारी वह तो सब को प्यारी कभी कभी वह आती है कूक से सब को भाती है रंग से वह तो काली है वानी उसकी निराली है वह तो फल ही खाती है उड़कर फृर हो जाती है कोयल की कुप न्यारी कोयल कोयल नाने नाइटेंगल उसकी जो कुक का मतलब है उसका जो वाईस जो वह सांड करती है कुकु करती है वह कुक वह बहुत ही भी वीड़ीफल है वह अ Voor व्क वाकतों सब को प्यारी वह सब करती है कभी कभी वह हाती है वो हमेशा नहीं रहती जैसे या हमेशा दिखाई देता है कर ड़नी कववा हमेशा जिखाई vita है हर यह बहुत दूर दूर बहुत समय के बाद कहीं पर आप देख सकते हूं हर जगा नहीं रहती कभी कभी वह आती है समसम टाइम पिक्विल कम कोक से सबको भाती है यानि एक कोवव और कोईल देखने के लिए बहुत सारे सिमिलारिटी होते हैं थोड़ा उसकी पूंच और उसकी जो चोच होती है उसमें आंख में थोड़ा डिफ्रेंस होता है लेकिन दूर से कभी कोवव और को उतना जल्दी हम डिफ्रेंस्येट करने नहीं होता यानि हम उ इस जो आवाज उससे पता चलता है कि कोयल है और यह कववव है कववे काव करता है वह कूकू करके पुकारती है जब संतरू तु आथा तब वह अच्छे से पेढ के ऊपर बेढ़ के कूकू करके पुकारती है मुदर सवर्ससे男 तो कोईल कोई भी आवाज सुनें कितना अच्छा कोऄ रही है कोऊए तो हमेशा काँ-कां करता है उसकी तरफ कोई भी ध्यान से नहीं देखता लेकिन एचुक्त गॉच्वी करें तरसंगे के सबी को अट्राट करते हैं भाथी भाती यानने अट्राक करना रंग से वह हम देखने के लिए काली है जैसे क्रोकला है तरह ये कोईल भी कालु होता है वाणी उसके रहानी है लेकिन खाती है शो क्या खाती है इसका फूड क्या है जाती है उड़कर फुर हो जाती है पेड़ के उपण आपकर बेटी है वो हो यहां कोई नीठी फल होता है उसके उपर बेटके वो खाती है वह ही उसका फूड़ है वो खाके फूर करके वो उड़ जाती है तो यह है कोयल कोयल सभी कोयल बहुत ही न्यारी और यह सब को प्यारी है याने सब को पसंद आती है यह लवली कभी कभी हो आती है वह हमेशह नहीं यहीं वहाणिया काली निराणी यह सारा देखो राइमिंग वर्स वानी उसके जो वाइशे वह बहुती ब्यूटिफिल है स्वीट है वह तो फल ही खाती है वह क्या खाती है फल ब्लेदेम फूर्ट उड़कर फुरहो जाती है पुरा पेट जब भर जाता है तो वह उड़के चली जाती है कोयल की कूक न्यारी वह तो सबको प्यारी कभी-कभी वह आती है कूक से सबको पाती है रंग से वह तो काली है वानी उसकी निराली है वह तो फल ही खाती है उड़कर फुर्व जाती है यह बच्चों थोड़े पीनिक्स इस पयम के न्यारी ब्यूटिफुल प्यारी लवली कभी सम्टाइंप भाती अट्राक्ट काली ब्लाक वानी वाइस निराली प्लेजेट उड़कर फ्लाइड यह कुछ वर्व आपको इसे फ्लासर में लिखे फिर यह फस्ट में मीमिस लिखना है फिर सेकेंड में पोयम को आपको लिखना है सारा अफल पोयम पूरा आपको लिखना है यह पोयम आपको दो स्टैंजा है इसे लिखना है और सी कें लिखना है बचों को विए अब कर लाइट कर रए यहां पर वर्ड, कोयल यहां नेटिंगल का यहां पर पिक्चर लूकल ज्टिक करना है और यह थोड़े raving words हैं यह ज़ेट प्यारी आती भाती काली काली ऑदा की вдat इसे आपको सीखना है इसका वितापको कंटस्त करो यानि यह दूस्ट्रांजा है इसे आपको सीखना है तो यह बच्चों लेसन नमबर 13 आप हम जाएंगे लेसन नमबर 14 लेसन नमबर 14 है पालतु जानवर इसे पालतु का मतलब होता है टी इनिमर यानि घर में हम उस एनिमर को पाल सकते हैं इसमें कोई हमें कोई भी क्या मतलब हौनी नहीं होती यानिंशे हमें क्या में बेंगे इनी होता वह हमें आराम से हम उसे बच्चे की तरह घर में रखके पालते हैं और उसके अच्छे देखबल कर सकते हैं, वो हमारे उसफुल होते हैं, वो है टेन एनिमल, यानि पालतू जानवर, यानि घर में पालने वाले जानवर को पालतू जानवर कहते हैं, तो बच्छों आपके इस पार्ट में कुछ पालतू जानवर के बारे में दिया दिया है आप पिचर दे सकते हैं इसमें मालूम होगा कि ये बिल्ली है ये गाएं है ये कुटा है ये बक्री है है ना तो इसके बारे में कुछ जानकरिक दिये हैं देख लेजिए कुटा बिल्ली गाएं बक्री पालतू जानवर ह कुटा बिल्ली गाई बकरी पालतु जानवर है वे हमारी सहायता करते हैं कुटा घर की रक्षा करता है बिल्ली चुहू को पकड़ती है गाई बकरी दूर देती है कुटा बिल्ली गाई बकरी पालतु जानवर है वे हमारी सहायता करते हैं कुटा घर की रक्षा करता है बिल्ली चुहू को पकड़ती है गाई बकरी दूर देती है तो यह है यानि आपको पालतु जानवर के नाम पता चल गए कि कुटा बिल्ली गाई बकरी यह पालतु जानवर होते हैं वे हमारी सहायता करते हैं जो पालतु जानवर है वो हमारी क्या करते हैं वो help करते हैं सहायता, सहायता का meaning है help, यानि बिल्ली भी घर में चुहे पकड़ के help करती है, और गाएं हमें दूदे के help करती है, कुटा हमेरे घर के रखवाली करती है, और बकरी भी हमें बहुत useful animal है, जो मामस होता है उसे और इसका दूद भी लिया जाता है, तो इस तरह से हर एक पादू जन्वर एकना एक हमें सहायता करता है, वे हमारी सहायता करते हैं, कुटा घर की रक्षा करता है, ये कुटा का काम क्या है, कुटा घर में पालते हैं, क्यूंकि घर की रखवाली करने के लिए, अगर कोई भी चोरा जाये, तो ये कुटा पकड़त बिल्ली चुहों को पकड़ती है बिल्ली को पता है कि बिल्ली का काम चुहों को पकड़ना घर में को भी राइस आता है तो ये बिल्ली के आवाज उसकी जो आवाज होती है मियाँ मियाँ इसे सुनते ही पूरे चुगे भाग जाते है गाई बकरी दूद देती है के लिए तो यह कुछ एनिमल्स के नाम और उसकी हेल्प की किस तरसे वह हमें सहायता करता है बिल्ली चुहों में चुहों को पकड़ती है गाएं दूर्द देती है कुटा घर की रखवाली करता है और बक्री भी दूर्द देती है यह बच्छों इस पाठ का पाठ और अब हम जाएंगे पेज नंबर थर्टी सेक्स पेज नंबर थर्टी सेक्स देख्वीचे बच्छों इसे पहले हम अब एक बढ़नी आप यहाँ पर लिखा गया है देख्वीचे बीक्स कुटा डॉब बिल्ली क्याट गाण कोब बक्री गोट सहायता है प्रक्षा प्रक्षण चूहो राज पकड़ती क्याच देती गिव्स यह कुछ मीनिंग इसे आपको कहां पर लिखना है फिर इस में जो कोशन आन्सर में पे जुगे उलों में पेजुकी उसे आप उसे लिख सकते हों यह पहला मीनिंग लिखना है और दूसरा मीनिंग कोशन आन्सर लिखना है आप हम जाएंगे टीबी एक्सिसज्स गाब्ल्टू जान्वर है सही या गलत सही तो इसे मार्ग कीजिए मार्ग करना है कुटा घरकी रक्षा नहीं करता कुटे का गप्षा करना है यहां पर दिया अगया है नहीं करता तो उसे रौंग डालिए बिल्ली कुट्टे को पकड़ती है या चुहे को पकड़ती है आचुहे को तो ये कुट्टे को कहा है तो वो रॉंग है गाईं दूद नहीं देती गाईं का काम है दूद देना ये गाईं दूद नहीं देती कहा है तो ये भी रॉंग है तो right, wrong, wrong, wrong अब हम जाएंगे fill in the blanks कुता, बिल्ली, गाई, बकरी, डैस, जानवर है किसे कुता, बिल्ली, गाई, बकरी को कैसे जानवर करते हैं? पाल तू, आप लिखिए पाल तू जानवर है पाल तू जानवर है बिल्ली डैस को पकड़ती है पिल्ली किसे पकड़ती है? चूहों को किसे पकड़ती है? चूहों को पकड़ती है चूहा, चूहा और चूहों चूहा यानि एक सिंगर रैट होता है चूहों यानि बहुत सारे रैट कुता डैस की रक्षा करता है कुता घर की रक्षा करता है गाएं बकरी डाश देती है गाएं और बकरी क्या देती है दूद देती है इसे आप टेक्सबुक में इस तरह से कॉपी कीजिए बच्चो तो यह हुआ लेसन नमबर तोटी कोयल पोयम आपको सीखना है और लेसन नमबर फोर्टीन यह पाक्तु जानवर इसके बारे में आपको कोई भी डॉट हो तो अपनेक सेशन में पूछ सकते हो धन्यवाद